प्रदेश में नशा तेजी से अपने पैर पसार रहा है, जिसकी रोकथाम के लिए प्रशासन व पुलिस विभाग द्वारा कई अभियान भी चलाए जा रहे हैं। इसी कड़ी में सोलन जिला की पुलिस भी नशे के सौदागरों पर पूरी तरह से नकेल कसे हुए हैं। इतना ही नहीं, नशे के आदी युवा स्वयं भी नशा मुक्ति केंद्रों में पहुंचकर अपना इलाज करवा रहे हैं। जानकारी के अनुसार स्वास्थ्य विभाग ने अभी तक करीब 270 नशे के आदी युवाओं को नशे की लत से पूरी तरह से ठीक किया है। स्वास्थ्य विभाग के जिला कार्यक्रम अधिकारी डॉक्टर अजय सिंह ने बताया कि नशे के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए विभिन्न स्तर पर कार्य किए जा रहे हैं। युवाओं के मार्गदर्शन के लिए विभाग द्वारा कई तरह के जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं।
चिट्टे के चलते हुए हमने लगभग लगभग 200 साल में सोलन शहर के आसपास के रहने वालों को ठीक किया है सरकारी अस्पताल में ही, और ऐसे मरीजों को दाखिल करने की नौबत नहीं आती। सिर्फ काम ये करना होता है कि परिवार का एक सदस्य उसको नर्स बनाकर उसको प्रशिक्षण देकर परिवार के सदस्यों के हाथों द्वारा दवाइयों का देने का काम करते हैं और निरंतर हर पंद्रह दिन, दस पंद्रह दिन के अंदर अंदर सरकारी अस्पताल में डॉक्टर से मुलाकात करवाते हैं। चिट्टे के मरीज भी बिल्कुल उसी तरीके से ठीक हो जाते हैं जिस प्रकार से बाकी नशे से ग्रसित जो मरीज होते हैं।